मारो इसे और मारो इसे ये इसी लायक है सर पंजी कालिया को चोरी करते हुए हम सबने रंगे हाथ पकड़ा है अब इसे गाउं से बाहर निकाल देने में ही हम सब की भलाई है तो देर किस बात की है अभी इसे धक्के मार के इस गाउं के बाहर का रास्ता दिखा दो अरसार पंज ऐसा मत करिया, मुझे एक बाउ का और दीजिया, मैं दुबारा कभी जोरी नहीं करूंगा लेकिन गाउंवाले उसकी प्रिक नहीं सुनते और उसे मार मार के गाउं की सीमा के बहा निकाल देते हैं मेरी कमर दर्त के मारे मेरे जान निकली जा रही है, कमबकतों ने जम के दुलाई की है मेरी अरे पगवान करें, इनके गाउं में भूचा ला जाए, धर्ती भट जाए और सब गाउंवाले उसमें समा जाए चलते चलते कालिया जंगल में पहुँच जाता है उसे वहाँ एक प्रयोगशाला दिखाई दीती है अरे, इस चंगल में या अजीब सा देखने वाला घर किसने बनाया है, चल कर देखना पड़ेगा कालिया प्रयोगशाला के पास चला जाता है, दो वय्यानिग प्रयोगशाला में बाते कर रहे होते हैं पदाई हो डॉक्टर चमन, आखिरकार हम दोनोंने मिलकर एक ऐसी घड़ी का आविश्का कर लिया है, जिससे पहन कर कोई भी इन्सान गायब हो सकता है हाँ हाँ, तुमने बिलकुल सही कहा डॉक्टर जर्माटो, अब कल सुबर ही हम इस जंगल से निकल जाएंगे, लेकिन उससे पहले आज रात के खाने का बंदोबस्त करते हैं हाँ हाँ, मुझे तो बड़ी जोरों से बुख लगी है, चला चलते है दोनों वज्ञानिक वहाँ से चले जाते हैं, उनके जाते ही कालिया प्रयोक शाला में दाखिल होता है अच्छा, तो ये बात है कालिया बड़े से काज के अंदर रखी घड़ी को बहार निकाल लेता है, और अपनी कलाई पर बाध लेता है फिर घड़ी में लगा बटन दबा देता है कालिया को एक जोरदार जटका लगता है कालिया अपने आपको आईने में देखता है, तो उसका पूरा शरीर पूरी तरह से गाय भूचुका होता है अब तो जो चाहे वो कर सकता हूँ, सबसे पहले मैं उन सभी को सबक सिखाऊंगा गाउवालो, मैं आ रहूँ कालिया गाउव की योर चल पड़ता है, उदर दूसरी तरफ गाउव में सर पंच अपने घर में सो रहा होता है तभी एक आहट से उसकी निंद खुल जाती है अरे, कौन है? कौन है बहा? बड़े मज़े से सो रहा है, आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा कालिया पांस में बड़ा डंडा उठा कर सर पंच की पिटाई शुरू कर देता है ये ले, ये और ये ले, इसी लायक है, ले आप मर गया, अरे, अरे, ये क्या हो रहा है अरे, अरे, कोई बचाओ मुझे, मेरे घर में भूत आ गया है सही कहा, मैं भूत दो हूँ, ये ले अरे, भूत जी, मैंने आपका क्या बिगाड़ा है मुझे छोड़ देजिए, आपको क्या चाहिए तेरे गर में जितना भी पैसा है न, मुझे लाकर दे दे तब मैं तुझे छोड़ दूँगा, और यहां से चला जाओंगा सरपंच अपनी तीजोरी से पैसे निकाल कर एक बड़े कपड़े में बांध कर जमीन पर रख देता है और कालिया, वो सारा पैसा लेकर वहां से चला जाता है दूसरी तरफ जमीनदार, गाओं के चौराहे पर खड़ा कुछ लोगों से बात कर रहा होता है इस कबीने जमीनदार ने भी मुझे बहुत पीटा था इससे भी बदला लेना तो बनता है जमीनदार अचानक अपने आपको चाटे मानने लगता है अरे भाई, ये क्या हो रहा है जमीनदार साहब, अब ठीक तो है न अरे मुझे नहीं पतब है अरे मर गए रे ये तपक का किसी बूत प्रित का काम है जमिंदार के अंदर कोई बूत आ गया है इससे पहले कि ये हमारे अंदर आ जाए मनोहर बाई अपनी जान बचानी है तो भागो यहां से ये क्या अरे बाप रे बाप मुझे तो भूतों से बड़ा डर लगता है मैं तो चला यहां से दूसरी तरफ कालिया सारे पैसो को एक खंडर में छुपा देता है इतने सारे रुपय तो मैंने अपनी पूरी जिंदगी में एक साथ कभी नहीं देखे इस तरह कुछ दिनों में मैं अमीर बन जाओंगा आज मैं उस मोटे बबबन को अपना शिकार बनाओंगा सुना है देज में बहुत सारे पैसे और गेने मिले हैं उसे रात होते ही कालिया बबबन के घर में गुज जाता है मिल गई ती जोरी अब जल्दी से इसे खोल कर सारे पैसे निकाल लेता हूँ अरे खुल जा खुल जा खुल ले गई कालिया पैसे थेले में भरी रहा था कि तभी बबबन उसकी बगल में आकर खड़ा हो जाता है भई क्या कर रहा है अरे हट अरे तेरी इतनी हिम्मत मैं तेरे सामने खड़ा हूँ और तु फिर भी मेरी तिजोरी से पैसे चुरा रहा है अरे मैं तो गायबू तु मुझे कैसे देख रहा है कालिया अपनी घड़ी को देखता है अरे इसे क्या हो गया है हाई लगता है बैटरे खतम हो गई अच्छा तो आज मैं तेरी बैटरी अच्छे से चार्ज कर देता हूँ अर भागेवान, जड़ा मेरा डंडा तो लाना ये मोटा मुझे नहीं छोड़ेगा, अर भागो